अबर है जन्पद एवध्या से आपको बताते चोले कि जन्पद एवध्या में सरकारी मैंकमे की खेल भी अजब कजबें। आदमी भली ही वजोद में हो मगर तैसिल के जिम्मेदाल कर्मचारी उसी कफकाग जी मृतु देदे कोई ठीकाना नहीं। यह पूरा मामला एधिया जिले की तैसेल पीकापुर के विकास खंड तारूल अंदरगत आने वाली ग्राम पंचायद भधार खुर्द का है। जहां ग्राम पंचायद भधार खुर्द निवाजी बुजर्ग महावीर पुत्र रामफल ने उपजिला अधिकारी पीकापुर के समक्ष पीस होकर खुद के जेवित होने की गवार लगा है कि करीब 20 वर्स पूर्व गाउं के ग्राम विकास अधिकारी द्वारा उसे काग इस मामले का खुलासा होने के बाद राजसुई लेखपाल द्वारा ऑनलाइन आवीदन को निरिस्त कर दिया गया मगर इस संसनी खेश खुलासी के बाद गाउं में सन्नाटा का माहल ब्यार थे बताया चारा है कि पीडित महावीर ने यह भी बताया कि वह कहार जातिका है जबकि उसकी भूमी गाता संख्या 1093 इस्थित भूमी ग्राम फादर खुर्द बुजुर्ग पर शडियंत्र के तहत अन्य बिरादरी के माफियाओ द्वारा चल कपट करकी हथियाने का शडियंत तहसे इंदार को स्वपी है तो वहीं दूसरी ओर खंड बिकास अधिकारी तारू को भी चास करने के निर्देश दिये गए है इंडिया 24 इन्टु सेबन लाइफ टीवी के लिए सती स्यादो की रिपोर्ट इसमें महावेर पुतर रामपल भलार्पद वुजित के इंगलासी है गाटा संक्षाव और दसको तिरानवेर रगबा एक दसमलो एक तो पंचान बेक तेयर है इस जमीन को हड़पनिक हेर दिलासी गंज के हैं जिलका देवी पतनी राम अधार इन्होंने मिर्द परमालपत इंग महावीर को सन 2000 में दिखा दिया इसका परमालपत भी बनवा लिया और परिवार रइश्टर में भी दर्च करा लिया अपने साथ बादार पुर्द में जबकि निवासी वो दिलासी गंज की है और इसके बाद यहां आवेदन किया है फुरासत थे फुरासत को लेगव को दिया है जिसमें जांत के लिए वीडियो साहब को और तासिंदार साहब को लिए यह मैंने रश्टी ना करने के लिए या किसी सुद्रे व्यक्त को ख़ा करके रश्टी कराने हिद कोई अगर जाता है तो उसके खिलाब जो है यहां दे दिये हैं सब रश्टार महुदय विक करवई किया है मेरा नाम रखपा सिंगे डुकेट विकाप पिता जी महाबीर है और इनके पिता जी राम फन है जो की जिन्दा है और कुछ लोग ऐसे हैं जो मेरे पिता जी को मृत दिखा करके और जमीन को हड़कना चाहते हैं और सन 2000 में मृत परमाड़ पत्र बन वाली है जाज के वह यादों हैं और मैं कहार हूं और उनका ननिहाल दोस्त ग्रामपूर खंपूर में है और मेरा घर भदार खुर्द में है और पिता जी मेरे जिन्दा है और हम तीन भाई है